इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने वीजे की Expiry date कैसे चेक कर सकते हैं। स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। अगर आप आए हैं Saudi Arabia के अंदर, आप चाहे किसी भी वीजे पे आए हो, फैमिली विजिट हो, पर्सनल विजिट हो, बिजनेस विजिट हो, टूरिस्ट वीजा हो, उम्रा वीजा हो या फिर वर्क वीजा हो, किसी भी वीजे के ऊपर आप Saudi Arabia में आए हैं, आपका आगे तीन महीना, छह महीना, नौ महीना, बारह महीना हो गया है, आपको नहीं पता है आपके वीजे की Expiry date क्या है, क्योंकि अमूमन फैमिली विजिट, बिजनेस विजिट और टूरिस्ट विजिट, ये जो तीन वीजे हैं ये हर तीन महीने में आपको एक्सटेंड करने होते हैं। तो आपके आके तीन महीने हो गए हैं या फिर नहीं हुए हैं, या फिर आपके आगे तीन महीने पे तो आपने एक्सटेंड करा लिया था, उसके बाद की कौन सी लास्ट डेट है, कब एक्सटेंड कराना है, आपको नहीं मिल रहा है। अपने फैमिली विजिट या किसी भी वीजे की Expiry date कैसे चेक करें, उसका पूरा तरीका इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। ठीक है, लाइव दिखाऊंगा, चेक करवा के दिखाऊंगा। बहुत ही सिंपल सा तरीका है, आप खुद अपने फोन से चेक कर सकते हैं। ठीक है जी, जब भी आप यहाँ सऊदी में आए, किसी भी वीजे पर आए, आपका वीजा लाजमी वैलिड होना चाहिए। अगर आपका वीजा एक्सपायर हो जाता है तो उसकी आपको काफी ज्यादा मोटी भरपाई यहाँ पर करनी पड़ सकती है, आपको जेल भी हो सकती है और आपको फाइन भी लग सकता है, वो भी जब आप वापस अपने घर जाने के लिए सोच रहे होंगे, अगर आपका वीजा एक्सपायर हो गया है तो। उसके लिए आप अपना जो फैमिली विजिट है, पर्सनल विजिट है या बिजनेस विजिट है, उनको ऑनलाइन भी एक्सटेंड करवा सकते हैं। ऑनलाइन एक्सटेंशन की सर्विस आपको मेरे थ्रू मिल जाएगी। व्हाट्सअप नंबर मेरा आपको स्क्रीन पर या डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। दूसरा, अगर आप ऑनलाइन नहीं कराना चाहते तो बॉर्डर पे भी आप विजिट कर सकते हैं, बॉर्डर पे भी जाके आप अपना वीजा एक्सटेंड करवा के आ सकते हैं। ठीक है जी, लेकिन अपना वीजा हर तीन महीने पे लाजिम आप एक्सटेंड करवाते रहिए। ठीक है, अब हम चलते हैं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर, वहीं पर मैं आपको ले जाकर के दिखाऊंगा कि किस तरीके से आप अपने फोन में, लैपटॉप में, कहीं पे भी आप अपने वीजे की Expiry date चेक कर सकते हैं। और आपको कुछ ज्यादा डॉक्यूमेंट्स भी नहीं चाहिए, आपके पास में अगर पासपोर्ट है तो काफी है, उसी से आप आसानी से चेक कर सकते हैं। या फिर जो आपको एतमाद सेंटर से या फिर वीएफएस से जो वीजा पेपर मिलता है उसके थ्रू भी आप आसानी से चेक कर सकते हैं। चलिए चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पर, वहीं पर पूरा सिस्टम चेक करेंगे। और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और इस वीडियो को आप शेयर भी कर सकते हैं। चलिए चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पर। ओके, आगे का प्रोसेस बिल्कुल सिंपल है। आ, मैं आ जाता हूं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर, जहां पर मैं आपको पूरा प्रोसेस करके दिखाने वाला हूं। और आप अपने मोबाइल फोन में या फिर आप अपने जो है लैपटॉप में कहीं पे भी ये वेबसाइट ओपन कर सकते हैं। गूगल पर आएंगे, यहाँ पे लिखेंगे Muqeem.sa, M U Q double E M Muqeem dot sa. ये लिखने के बाद में आपने जस्ट सर्च करना है। जैसे अभी आप सर्च करेंगे तो वेबसाइट डायरेक्टली ओपन हो जाएगी। यहाँ पर इस तरीके का इंटरफेस आएगा। इंग्लिश में आप इसको चेंज कर लेना। इंग्लिश में चेंज करने की इस तरीके से आपको इंटरफेस इसका दिख जाएगा। रजिस्टर पर आपने क्लिक करना है। रजिस्टर पर क्लिक करने के बाद में आप यहाँ से अपना अकाउंट इजीली बना सकते हैं। अकाउंट बनाने के लिए जो भी डिटेल ये मांगेगा यहाँ पर आप अपनी डिटेल दे देंगे और अकाउंट बना लेंगे। उसके बाद में आप यहाँ पर अपने हिसाब से देख लेना आपके पास में क्या क्या इंफॉर्मेशन है और यहाँ पर चूज पर क्लिक करेंगे। चूज पर क्लिक करने के बाद में ये चार ऑप्शन आते हैं, ये आपने फुलफिल करने हैं। यहाँ पे जो जो भी ये डॉक्यूमेंट्स मांगेगा, अकामा आईडी ये वो वो आपने देना है। अगर आपका आप पर्सनल विजिट पे है या उम्र वीजे पे है या फैमिली विजिट पे है, तो अगर आपका अकामा नहीं बना हुआ है तो आपका कोई रिलेटिव होगा, दोस्त होगा, रिश्तेदार होगा, उसके नाम पर भी ये आईडी आप बनाकर चेक कर सकते हैं। ठीक है, चलिए मेरी ये ऑलरेडी बनी हुई है तो यहाँ पर हम अपना वक्त जाया नहीं करेंगे। यहाँ से आप इसको आईडी बना के जब आईडी आपकी बन जाएगी तो इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपने अपना आईडी डालना है और यहाँ पे आपने अपना पासवर्ड डालना है। उसके बाद में यहाँ पर I am not a robot पर जब आप क्लिक कर देंगे, यहाँ से आपने लॉगिन पर क्लिक करना है। जैसे भी आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो आपको एक ईमेल आ जाएगा। ओके, तो ओटीपी मेरे फोन पे आ चुका है। यहाँ से मैं डालूंगा ओटीपी और nine six zero nine two one OTP डाल के मैं वेरीफाई करूंगा। वेरीफाई पर जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो इस तरीके का इंटरफेस हमारे सामने ओपन हो जाएगा। ठीक है, यहाँ से जस्ट बिल्कुल सिंपल है। यहाँ से आपने क्या करना है वो मैं आप यहाँ से आपने क्या करना है, यहाँ से आपने इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करना है ताकि अच्छे से आपकी समझ में आ जाए सारी चीजें। इंग्लिश में जब आप इसको कर लेंगे तो नीचे आप आएंगे, यहाँ पर देखेंगे आप अकामा वाले के लिए अगर आपने चेक करना है तो यहाँ पर एग्जिट री एंट्री और यहाँ पर अकामा नंबर करना है। लेकिन अगर पर्सनल विजिट है, फैमिली विजिट है या बिजनेस विजिट है, उनके लिए ये विजिटर सेलेक्ट करना है, यहाँ पर वीजा नंबर सेलेक्ट करना है, इस तरीके से सेलेक्ट करना है। ठीक है, तो अभी जो वीजा मैं आपको चेक करके बता रहा हूँ ये पर्सनल विजिट है और ये वैलिड है। ठीक है, पर्सनल विजिट है प्लस वैलिड है। तो मैं इसको देखिए यहाँ पर आपको चेक करके दिखा देता हूँ। ठीक है, यहाँ से मैं इसका वीजा नंबर डाल देता हूँ और वीजा नंबर डालने के बाद में इसका मैं यहाँ पर चूज करूंगा date of birth. Date of birth भी आपके पासपोर्ट पे ऑलरेडी लिखी रहती है और वीजा नंबर भी आपके पासपोर्ट आपके वीजे कॉपी पे लिखा रहता है। ठीक है, अगर आप भूल जाए कि आपका वीजा नंबर क्या है, वीजा नंबर आपको ना मिले तो आप पासपोर्ट नंबर से वीजा नंबर निकाल सकते हैं। उस पर मैंने अलग से वीडियो बनाया हुआ है। ये जो वीडियो अभी आपके सामने आई है या फिर आई बटन में भी आपको इसका लिंक मिल जाएगा, वहां से आप इस वीडियो को भी देख सकते हैं और इसमें आपको पूरा प्रोसीजर पता चल जाएगा अगर आपके पास में वीजा नंबर नहीं है। डेट ऑफ बर्थ मैंने डाल दी, यहाँ से मैं पासपोर्ट सेलेक्ट करूंगा तो पासपोर्ट हम यहाँ से डाल देते हैं B N fifty four double zero three one. Okay, यहाँ पर ये डिटेल मैंने डाली। क्या क्या डाला मैंने, वीजा नंबर डाला, डेट ऑफ बर्थ डाली और पासपोर्ट नंबर डाल के हमने क्लिक कर दिया। चेक पर जैसे ही हम क्लिक करेंगे, परमिटेड टू एंटर, ये वीजा वैलिड है। ठीक है, जैसे हम इसको नीचे स्क्रॉल करेंगे यहाँ पर पूरी डिटेल आपको मिल जाएगी। इस बंदे को सऊदीया में आकर के अभी 49 डेज हुए हैं। यहाँ पर देखिए आप इसको अभी 49 इसको डेज हुए हैं, 41 डेज इसका रिमेनिंग है, यानी कि 90 डेज का वीजा है तो 50 इधर हो गया और 40 इधर, तो 90 डेज का इसका वीजा है। 90 डेज पर्सनल विजिट आपने जब आप, आप सऊदी में आते हैं तो 90 डेज तक वैलिड होता है, फिर उसको एक्सटेंड करना होता है। एक्सटेंड आप ऑनलाइन भी करा सकते हैं, आप बॉर्डर पे भी जा सकते हैं। ऑनलाइन एक्सटेंशन के लिए आप मुझे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, मेरे पास में ऑनलाइन एक्सटेंशन अवेलेबल होती है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सारी चीजें इसमें लिखी हुई है। ये visa, visa status, visa use हो चुका है, ठीक है, पासपोर्ट नंबर, यहाँ पर बाकी और इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगी, आप डिटेल से पढ़ सकते हैं। अब मैं आपको दूसरा वीजा चेक करके दिखा देता हूँ। ये वैलिड है तो यहाँ पर ये ग्रीन कलर का आ जाएगा। अगर आपको कुछ भी समझ में ना आए तो ये ग्रीन कलर का अगर आ रहा है तो आपका वैलिड है, ठीक है। अभी मैं आपको दूसरा वीजा एक चेक करके यहाँ पर दिखा देता हूँ। चलिए वन वन अभी हम चेक करेंगे। ओके, जैसे हमने चेक पर क्लिक किया, यहाँ पर देखिए आप ये वीजा ऑलरेडी जो है वैलिड है। यहाँ पे ये वीजा इस तरीके से दिखाएगा क्योंकि ये वीजा अभी आज ही एक्सटेंड हुआ है। तो एक्सटेंड हुआ है तो यहाँ पर देखिए बिल्कुल जीरो डेज दिखा रहा है। वहां पे 41 डेज थे, यहाँ पर जीरो डेज दिखा रहा है क्योंकि ये 90 डेज यहाँ पर आ गया, ठीक है। 90 डेज मतलब अभी इसका वीजा रिमेनिंग डेज 90 डेज, क्योंकि ये वीजा आज हमने एक्सटेंड किया है तो इसका जो यहाँ पर दिखा रहा है वो जीरो जीरो है, जीरो जीरो यहाँ पर, उसमें इकतालीस डेज था, यहाँ पर जीरो जीरो है क्योंकि इसको आज हमने एक्सटेंड किया है। ये आपको दिखाने के लिए मैंने जस्ट ओपन किया है, ठीक है। तो यहाँ पर सारी आपको चीजें समझ में आ रही है। अभी मैं एक वीजा और चेक करूंगा जो अकामा होल्डर के लिए है, ठीक है, जो छुट्टी जाते हैं और छुट्टी जाके अपना वीजा देखना चाहते हैं कि हमारा कितना दिन बचा हुआ है या नहीं बचा हुआ है, तो उनके लिए, तो उसके लिए एग्जिट एंट्री सिलेक्ट कर लेंगे और अकामा नंबर यहाँ पर हम डालेंगे अकामा नंबर two five two six five one five eight six seven. Okay, यहाँ पर हम डाल लेंगे पासपोर्ट, पासपोर्ट यहाँ पर हम डाल देंगे ताकि थोड़ा इजी हो जाए। तो यहाँ पर W zero double five two eight nine two ये डालकर हम चेक पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने देखिए इस तरीके से ओपन हो जाएगा। ओके, ये ओपन हो गया है हमारे सामने और इस बंदे की पूरी डिटेल यहाँ पर आ गई है। ये वीजा अभी वैलिड है, यहाँ पर दिखा रहा है कि ये वीजा अभी वैलिड है और इसके दो दिन बचे हुए हैं, ठीक है, चौबीस सात बीस में ये एक्सपायर है, दो दिन बचे हुए हैं। तो कोई भी वीजा हो, उम्रा वीजा हो, tourist visa, family visit visa, अकामे वाला, कोई भी आप यहाँ पर आसानी से चेक कर सकते हैं। जब वीजा आपका एक्सपायर हो गया तो ये नॉट परमिटेड टू एंटर यहाँ पर लिखा हुआ आएगा। मैं आपको एक फोटो में दिखा दूंगा किस तरीके से लिखा हुआ आता है, ठीक है। तो फिर वो वीजा एक्सपायर हो गया है और उसको एक्सटेंड करना पड़ेगा। एक्सटेंड करने का एक अलग प्रोसीजर होता है, वो किसी और वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको सारी चीजें समझ में आ गई होगी। अगर कुछ भी आपका क्वेश्चन हो, क्वेरी हो, आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। एक्सटेंशन से रिलेटेड आपका कोई काम हो, आप मुझे व्हाट्सएप पर आकर के उसके लिए क्वेरीज कर सकते हैं, ठीक है। चलिए मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। खुदा हाफिज।